सभी दर्सकों को मेरा नमस्कार तो यार आज चुके हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ बहुत से मेरे भाई लोग थे जो कॉमेंट करकर पूछ रहे थे कि यार बावा साब अमभेदकर इनुवर्सेटी का होस्टल का वीडियो दिखाओ सब्सक्राइब अपने रूम का टूर करेंगे और आपको हम दिखाएंगे कि मेरा जो रूम है किस तरह का है और यहाँ पर इस्पेसली जो है घुश्टल ओ बाच्चों के लिए ही अलोट के जाता है जैसे कि यूपी वालो बच्चों को बहुत ही कम किया जाता है जैसे कि दू तो चलते हैं अपना रूम तो बने रहे हैं आरे वीडियो के साथ किस तरह का रूम है यह हमारा रूम है तो देख सकते हो यह हमारा रूम है तो देख सकते हो इधर बादल का रूम है पर यह अच्छा से वेड़ बिछाया नहीं है तो इस पर ध्यान नहीं देना है क्योंकि बहुत जोग जानते हैं कैसे रहते हैं अप लोग सब जानते हो तो फ जो बहुत बड़ा अलमीरा के बगयाल में एक चगह है जहां पर अपने जो भी समान हो आप रख सकते हैं उसके जास नीचे पी कापी बड़ा स्पेस है यहां पर कुछ मेंने अपने समान सरक हुए है आपने कुछ याद के लिए फोटो हैं अपने घर के ममी पपा का और कुछ इन अपने क्लासिस होती है और यह पे टेवल दिया हुए और यह new Works यह गवर्मेंट के दारा ही प्रोधिट किया गया और टेवल-की साथ-साथ यह बेड, लिकत नहीं है देख सकते हो और इसके बाद इदर आते हैं देखते हैं यह अलमीरा अलमीरा आपको दिखाते हैं मूपर में तो गाइस देख सकते हो किसे हो यार मजा है यार देखो कितना इस वेस है इसके अंदर लोग मन देख सकते हो कि कितना बड़ा है यह रूम और इसको सकते होई जिसमें अपने मैंने कुछ समान रखे हुई है तो देख सकते हुए उपर से उपर मैंने एक बैग रखा हुए जोला जिसको बोल सकते हूँ इसके नीचे मेरा यह ट्रोली है जिसमें मैं समान लाया था वर इधर से पुरा पूरा पूरा रूम खाली है तो गाइस देख सकते हो कितना बड़ा है यह अलमीरा लब सायद ही किसी लब होस्टल का रूम में इस तरह का मिलता होगा लेकिन working condition में सकाफी सही बेड है थोड़ा सभी फोल्ट नहीं है आपको मतलब हाई यह है कि सब सही है रूम में देख सकते हो लाइट्स विज्यो सामने लगी हुई है पूरा वेल कंडिशन में लाइट्स भी अच्छी है पंखे बी अच्छे है चलते हैं आपको चला कर दिख तक आज़ देख सकते हो अच्छा रोग दिखता ओर इधर से खिढ की है अभेस तो vrij już यह पेथे रिए helps आपी हम लोग ने पर्दा नहीं लिया तो नहीं लगाए और इस तरह देख सकते हैं इस तरह एक की अधराइगे एक में दो लोग रहते हैं, तो देख सकते उस तरह बेढ है, जो बलाई बेढ ही है, और देख सकते उसका समान जफ्ट वैसा ही है, और सामने अलमीरा उपपर में भी वहीं, सेम वही इस्ट्रेक्चर और रहुड़ सकते उधर घर लाइट वर्किंग कंडिशन में, सब मतलब मज़ा आजाता है यार होस्टल में, यहाँ पर आकर मुझे ऐसा कभी फिल हुगा नहीं कि मैं होस्टल मेरा रहा हूँ, मुझे अपना घर के जैसा फिल हुगा, तो आप लोग भी बताना कि हाँ बीबे यू का होस्टल कैसा लगा, इस तरह आप एक बालकोनी भी है, चलते हैं बालकोनी में और आपको दिखाते हैं बालकोनी सोला रेशियो दस का है, यानि कि सोला इसका लेंथ है और दस इसका प्रेथ है, काफी लंबा चोड़ा रूम है, इतना बड़ा लंबा चोड़ा रूम मैंने कभी भी किसी दूसरे होस्टल का नहीं देखा, तो गाईज देख सकते हो, आपको खुद महसुस हो रहा होगा कि क बाथरूम्स और यहां पर पानी पीने के लिए आरो है, यह सब दिखाने का कोसिस करेंगे, इस वीडियो में से हम आप मेरा यह पर्पस था कि आपको पुरा रूम का टूर करा दे कि किस तरह का रूम मिलता है आपको इस पेसली रहने के लिए, क्योंकि लोग आते हैं तो कुछ दिन में वह भी अफ्रोड कर देंगे, अपने केंपस का और अपने होस्टल का और बार की भी यहां पर तीन होस्टल है, असोका, कनिस्ट का और एक और है, जो के मुझे ध्यान में नहीं आ रहा है, बाद में है, वह आपको हम बता देंगे, तो गड़िस देख सकते है मिलते हैं नेक्स्ट वडियो में, तब तक लिए खाटा, बाइबाय, भाई को प्यार करते रहो, ठीक आपी, मिलते हैं नेक्स्ट वडियो में